Hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे देखने वाले निफ्टी को एंड आज एक मार्केट में आपको पॉजिटिविटी दिखाई दी है एंड लेट्स सी कि आगे क्या होता है वो भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। एंड साथ ही साथ आज के एनालिसिस मत मिस करिएगा क्योंकि आज मैं कुछ बहुत ही अच्छे स्विंग ट्रेडिंग स्टॉक्स लेके आया हूँ जो काफ़ी अच्छे स्टॉक्स थे, जो अभी जब मार्केट ट्रेंडिंग वे में था तो वो स्टॉक्स काफ़ी अपने प्राइस से दूर चल रहे थे, मीन्स वैल्यू बाइंग जगह से दूर चल रहे थे। तो अब वो स्टॉक्स थोड़े सही जगह आ चुके हैं तो उनको भी हम लोग देखेंगे। एंड यहाँ से अभी हम लोग निफ्टी को देख लेते हैं। देखिए <clears throat> सबसे पहले मैं आपको डेली का चार्ट दिखाता हूँ। तो डेली में आपको क्या लग रहा है वो पहले दिखाना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि क्लियर वे में अभी भी आ, एक रेंज मार्केट ने बना लिया है अपने लिए एंड इस रेंज को ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है। ये जो लेवल है चौबीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन का एंड कहीं ना कहीं जो ट्वेंटी ई एम ए के हम लोग नीचे चल रहे हैं ये भी आ, एक हमारे लिए अभी पूरा तरीके से पॉजिटिव संकेत नहीं है। बट you can see कि कल जैसे यूएस मार्केट में पॉजिटिविटी रही एंड अभी यहाँ पे कुछ ऐसा र्यूमर सा आ रहा है, मुझे अभी ये न्यूज़ कंफर्म नहीं है दोस्तों कि, कि जापान ने जो रेट हाइक किए हैं वो उन्होंने वापस लेने का फैसला किया, ऐसा करके कुछ मैंने भी पढ़ा, बट अभी इसको कंफर्म नहीं है। एंड आप देखोगे कि यहाँ पे हमारी मार्केट अभी भी उसी रेंज के अंदर ही है। एंड मैंने आपको पहले भी बताया था कि it could be possible कि यहाँ पे मार्केट कुछ टाइम पॉज करे, ठीक है, एंड इस रेंज में पॉज करे एंड उसके बाद डिसाइड करें कि वो कहाँ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए अभी यहाँ पे अब आपको यहाँ पे कुछ पार्शियल एंट्रीज आप बना सकते हो, बट अभी फ़िलहाल निफ्टी के लिए ये बहुत ही क्रूशियल लेवल है तेईस हज़ार आठ सौ सत्तानवे का। एंड अप साइड के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो भी हम लोग यहाँ से अभी देख लेते हैं। तो अप साइड में अगर हम लोग फिबोनाची को ड्रॉ करते हैं, हाई टू लो अगर हम लोग मैच करते हैं तो चौबीस हज़ार पाँच सौ का जो ये लेवल आ रहा है, ठीक है, ये एक जोन है पूरा पूरा। तो ये ये जो लेवल है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मीन्स ये ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर का जो एरिया है, I hope आपको यहाँ पे ये ज़ीरो पॉइंट फाइव का एरिया दिख रहा होगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है एंड यहाँ से जैसे ब्रेक होता है फिर हम कह सकते हैं कि अगेन हम लोग एक बुलिश ट्रेजेक्ट्री में आ चुके हैं। एंड अभी यहाँ पे आपको मैं वन आवर का टाइम फ्रेम दिखाता हूँ तो देखोगे अभी भी वन आवर टाइम फ्रेम में काफ़ी स्ट्रगल चल रहा है। एंड आज जो ये ऊपर का एक ब्रेकआउट है ये काफ़ी अच्छा है। एंड uh, मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि मार्केट ने यहाँ पे एक जो ये गैप पेंडिंग किया है ये हो सकता है कल के दिन मार्केट यहाँ पे इसको टैप करके ऊपर जा सकता है। काफ़ी चांसेस हैं कि यहाँ से एक एंट्री मिल सकती है। एंड अगर ये सीधे ऊपर जाता है तो भी इन फ्यूचर ये यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से ही मार्केट चलता है। एंड फिलहाल ये जो ऊपर खुद को होल्ड किया है ये एक पॉजिटिव विटी लगती है कि अपर लेवल पे ये होल्ड कर रहा है निफ्टी। एंड जैसे ही ऊपर निकलता है तो अगला जो हमारा हर्डल है चौबीस हज़ार पाँच सौ का, वो ये वाला जो पूरा एरिया है, ये एरिया काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। एंड इसके ऊपर हम लोग फिर बुलिश हो सकते हैं अगेन से। एंड कई बार आपको बताया कि अगर मूविंग एवरेज के नीचे से प्राइस अगेन ऊपर आता है तो वो एक पॉजिटिव ही सिग्नल होता है। एंड यहाँ पे अगर आपको मैं दिखाऊं तो कहीं ना कहीं निफ्टी ने थ्री आवर पे एक sorry two hour time frame पे आप देखोगे कि मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया हुआ है। एंड लेट्स सी कि आगे क्या होता है। तो ये मेरा जो व्यू था मैंने आपके साथ शेयर किया। अगर आपको यह सही लगा या आपने इससे कुछ भी सीखा तो आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं। एंड दूसरी चीज़ देखोगे कि प्राइस यहाँ पे डबल बॉटम भी लगाया है। इनफैक्ट आप देखोगे कि कल का जो एक लो था, ये लो, फिर उसके बाद मार्केट ऊपर गया, एक हाई भी लगाया, इसको ब्रेक किया। ये अभी आपको विक दिखाई दे रही है, बट इसको जब हम लोग फोर आवर टाइम फ्रेम में देखेंगे ना, तब आपको और बेटर वे में समझ में आएगा। मीन्स कि यहाँ पे एक लो लगा, फिर ये एक हाई लगा, एंड उसके बाद में ये एक हाइयर लो लगा। एंड अगर अब यहाँ से ये स्विंग ब्रेक होता है तो फिर हम लोग हाइयर लो हाइयर हाई वाले पैटर्न में आ जाएंगे, ठीक है। तो दैट इज़ अप ट्रेंड. तो ये चीज़ सब ध्यान रखनी पड़ती है। एंड एक इस जगह पे हम लोग रिस्क ले सकते हैं अपने स्विंग ट्रेडिंग में। दैट इज़ वाई आज हम लोग स्विंग ट्रेडिंग के कुछ स्टॉक्स लेके आए। एंड उससे पहले आप देखो विक्स यहाँ पे एकदम से तेरह परसेंट गिर चुका है। एंड आज आप देखोगे mid cap, PSU and PSE, ये तीनों ही सेक्टर्स में काफ़ी तेज़ी रही। एंड पीएसई सेक्टर्स में बहुत अच्छा यहाँ पे एक मूव आया है। एंड मेटल सेक्टर भी आज कहीं ना कहीं लीड किया है निफ्टी को। तो ये सारे सेक्टर्स में एक अच्छा आपको तेज़ी देखने को मिल सकता है। एंड अब हम लोग अपने स्टॉक को डिस्कस करेंगे। एंड फर्स्ट स्टॉक है दोस्तों <clears throat> Castrol इंडिया। तो Castrol इंडिया में हमें भी क्या दिखाई दे रहा है, सबसे पहले हम लोग डेली टाइम फ्रेम खोलेंगे। एंड uh, देखो यहाँ पे एक कंसोलिडेशन चल रहा है, ठीक है। एंड फिलहाल के लिए ये जो लेवल है टू फाइव सेवन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मीन्स जो आज का जो हाई है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड अगर ये ब्रेक होता है तो काफ़ी अच्छे से ये हमें अपसाइड मूवमेंट दिखा सकता है। एंड देखिए Castrol इंडिया भी काफ़ी टाइम से बुलिश था एंड हम लोगों ने यहाँ पे इसको डिस्कस भी किया था। एंड अभी दोस्तों यहाँ पे आपको मैं दिखाऊं वन आवर में, तो ये एकदम अपने टू हंड्रेड ई एम ए पे आ चुका है, जहाँ से हम एक बाइंग प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो कल के लिए जैसे यहाँ पे भी आप देखोगे कि एक गैप है, तो इट कुड बी पॉसिबल कि ये इसको फिल करने आ सकता है एंड आते ही ये ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो ये इस तरीके के जो गैप बनते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं एंड इसको भी आपको नोटिस करना चाहिए। एंड दूसरी चीज़ हमें क्या दिखाई दे रही कि प्राइस ऊपर गया है एंड एक यहाँ पे कंसोलिडेशन है। तो कल यहाँ से डायरेक्टली अगर ब्रेक हो जाता है, ये जो आपको रेसिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं टू फाइव एट के, तो यहाँ से फिर सीधे ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। तो दो दो यहाँ पे एंट्री मॉड्यूल मैंने आपको बताया। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि अगर आप इसमें एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करते हो तो वो कहीं ना कहीं ब्रेक है। बट अगेन मैं कई बार आपको बता चुका हूँ कि ट्रेंड लाइन जो है वो किसी इंसान को अलग दिखती है एंड किसी ट्रेडर को अलग दिखती है।
तो यहाँ पे एक अच्छा एक पॉजिटिव जगह है जहाँ पे आप अपनी पोजीशन बना सकते हो। तो ये एक पहला स्टॉक था हमारा एंड दूसरा स्टॉक यहाँ पे हम लोग servotech को देंगे। तो यहाँ पे देखो दोनों ही लगभग एक ही सेक्टर के स्टॉक हैं एंड इसको देखते हैं तो यहाँ पे एक काफ़ी बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम आया है एंड एक ये चैनल का ब्रेकआउट हुआ है स्टॉक में विथ वॉल्यूम एंड आरएसआई में भी बहुत ओवरबॉट नहीं हुआ। तो कल इसका अगर हाई ब्रेक होता है तो आप इस स्टॉक को भी ले सकते हो, लेकिन सिंगल डे में ही आज दस परसेंट भाग गया है। तो वहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा वेट भी करना चाहिए कि अगर एक बार नीचे आता है, अगर ये यहाँ से दोस्तों अगर ये नीचे आता है तो वेट करिएगा एंड अगर ये हाई ब्रेक होते हैं तब आप एक यहाँ पे रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। एंड स्टॉप लॉसेज यहाँ पे ट्वेंटी ई एम ए के नीचे रखोगे या फिर ये जो लेवल है ना वन टू नाइन इसके नीचे ही आप रखिएगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी ये थोड़ा भाग चुका है तो इट कुड बी पॉसिबल कि करेक्ट कर जाए तीन चार परसेंट पाँच परसेंट। एंड नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों ए बी बी एंड इसको हम लोग डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे एंड ये भी देखिए काफ़ी लंबे टाइम बाद एक अपने अच्छे लेवल पे आया है एंड आप देखोगे इससे पहले स्टॉक में बहुत ट्रेंडिंग था, ठीक है, ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ये सीधे सीधे डबल ही हुआ है, ठीक है, नाइन हंड्रेड तक ही गया है सीधे। उसके बाद अब ये एक बार टू हंड्रेड ई एम ए के पास में आ रहा है, बट इवन दो अभी भी पूरा पास नहीं है, बट यहाँ पे आप देखोगे कि फोर आवर में काफ़ी सारे स्टॉक सही जगह आ रहे हैं एंड एक इसमें में डाइवर्जेंस भी दिख रहा है। अगर आप ध्यान से आर एस आई को देख पा रहे होगे तो प्राइस हमारा जो है डबल बॉटम लगाया, बट यहाँ पे आर एस आई की वैल्यू में शिफ्ट है, तो एक ये हमें पॉजिटिव सिग्नल है। एंड यहाँ से अगर हम लोग एक ट्रेंड लाइन को भी प्लान करें तो आप देखोगे कि इस तरीके से ट्रेंड लाइन ब्रेक हो रहा है एंड वॉल्यूम्स भी हैं एंड कल इसके रिजल्ट भी आने वाले हैं, तो ये स्टॉक एक अच्छा हो सकता है। एंड इसके ऊपर निकलता है eight zero three eight sorry eight zero three zero के ऊपर निकलता है तो एक अच्छी एंट्री होगी। एंड जो रिस्की ट्रेडर है वो यहीं पे ही एंट्री ले सकते हैं और अपने स्टॉप लॉसेज ये जो आप टू हंड्रेड ई एम ए देख रहे हो फोर आवर में इसके नीचे रख सकते हो, या फिर ये जो लेवल है सेवन टू वन एट इसके नीचे रख सकते हो। तो यहाँ से ये ऑलमोस्ट कहीं ना कहीं यहाँ पे बड़े स्टॉप लॉसेज हो रहे हैं टेन परसेंट के, एंड अगर मूविंग एवरेज के नीचे रखते हो तो सिक्स परसेंट मीन्स यहाँ पे स्टॉप लॉसेज बढ़े हैं तो आपको अपनी जो क्वांटिटी है वो कंट्रोल में रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो क्योंकि बड़ा टाइम फ्रेम है। एंड यहाँ पे आपको अगर मैं वन आवर में ही दिखाऊं तो, तो जो आपको एक स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है वो तब उस, उस केस में भी कहीं ना कहीं आप ट्वेंटी ई एम ए के ही नीचे ही रख सकते हो। एंड ये जो पॉइंट है सेवन ज़ीरो फोर सेवन यहाँ रख सकते हो, ठीक है। बट ये थोड़े से रिस्की रहेंगे, लेकिन दोस्तों इस स्टॉक में एक अच्छा यहाँ पे पोटेंशियल है तो आप इसको ज़रूर से इसको अपनी वॉच लिस्ट में रखिएगा। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों एस्ट्रल। तो एस्ट्रल में भी आप देखोगे, मैं आपको यहाँ पे पहले तो आप देखो वन आवर में ये खुला हुआ है एंड एक डब्लू काइंड ऑफ पैटर्न दिख रहा होगा आप लोगों को। डेली में देखते हैं तो डेली में ये आप देखो क्लियर वे में ये डेली में अपने टू हंड्रेड ई एम ए पे है एंड यही हमारा जो बेस्ट सेटअप रहता है जो मैं आपको पहले भी बताता था इस चैनल में, क्योंकि बीच में टू हंड्रेड ई एम ए पे स्टॉक ही नहीं आ रहे थे। एंड फाइनली यहाँ पे स्टॉक आया है एंड कल इसकी अर्निंग है, तो यहाँ से एक अच्छा अगर कोई भी रिवर्सल कैंडल मिलता है तब आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। एंड uh, ये जो लेवल है टू वन थ्री नाइन का, अगर ये भी ब्रेक होता है तो भी एक रिस्क ले सकते हो। एंड यहाँ पे स्टॉप लॉसेज आप टू हंड्रेड ई के नीचे रख सकते हो, तो ये आपके लिए काफ़ी बेटर रहेगा। एंड uh, आने वाले टाइम में हम लोग इस स्टॉक को ऊपर जाता हुआ देख सकते हैं। बट इन स्टॉक्स में थोड़ा पेशेंस चाहिए होगा क्योंकि आप टू हंड्रेड ई पे ले रहे हो एंड यहाँ पे it could be possible कि कुछ समय तक यहाँ पे मूवमेंट ना आए एंड फिर एक अच्छा मूव मिले, तो यहाँ पे पेशेंस की ज़रूरत होती है। एंड नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों H A L. And H A L में भी आप देखो कुछ इस तरीके से पैटर्न बने हुए हैं। एंड uh, यहाँ पे आप देखोगे कि इसको अगर हम लोग यहाँ से वन आवर में स्टडी करें, सॉरी फोर आवर में, क्योंकि कई स्टॉक जो है ना दोस्तों फोर आवर पे अब आ चुके हैं एंड एक फोर आवर से भी बहुत अच्छे हम लोग ट्रेड को पकड़ सकते हैं। सेम यहाँ पे भी है, आर एस आई की वैल्यू बढ़ी है एंड यहाँ पे देखोगे फोर आवर पे एक डबल डब्लू पैटर्न भी दिख रहा है। एंड जैसे ही इस लेवल के ऊपर निकलेगा ट्वेंटी ई एम ए ब्रेक होगा, स्टॉक में पॉजिटिविटी दिख सकती है, तो इस स्टॉक को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते हो, ठीक है। एंड नेक्स्ट स्टॉक है हमारा अंबिका कॉटन मिल। देखिए मैंने कल आपको बताया था कि कुछ टेक्सटाइल एंड कॉटन वाले जो स्टॉक्स हैं वो एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, क्योंकि बांग्लादेश में जो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है तो उसकी वजह से इन कंपनीज को फ़ायदा हो सकता है। एंड यहाँ पे आप देखोगे ये मंथली टाइम फ्रेम खुला हुआ है एंड एक काफ़ी अच्छा एक रेंज यहाँ पे था। इनफैक्ट ये ये बॉटम की रेंज मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ तो ये एक रेंज थी एंड एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। एंड उसके बाद में अगेन अगर ये फॉलो अप इसको नहीं मिल पाया दोस्तों, अगर ये लेवल ब्रेक होता है इन केस, तो यहाँ से स्टॉक में आपको एक तेज़ी दिखाई देगी अप टू दिस लेवल, ठीक है। एंड uh, उसके बाद हम लोग यहाँ पे दोस्तों क्या देखने वाले हैं, अभी ये कैंडल एक रनिंग कैंडल है, ठीक है, क्योंकि ये मंथली कैंडल है। एंड वीकली कैंडल भी देखेंगे तो देखो वीकली कैंडल में भी यहाँ पे uh, जैसे ही एक इसका लेवल ब्रेक होगा आपको तेज़ी दिखेगी। एंड यहाँ पे डेली कैंडल देख लेते हैं तो देखो डेली में क्या दिख रहा है, ट्वेंटी ई एम ए का सपोर्ट आ चुका है। एंड अगर यहाँ से कोई भी एक रिवर्सल कैंडल बनती है तो आप यहाँ ट्रेड में इंटर कर सकते हो and twenty E M A daily time frame में इसके नीचे आप अपने स्टॉप लॉसेस रख सकते हो। एंड लेट्स सी कि प्राइस यहाँ पे क्या करता है, कुछ इस तरीके से भी मुझे दिख रहा है, एक फ्लैग काइंड ऑफ पैटर्न है। एंड लेट्स सी कि यहाँ पे जैसे ये एक फ्लैग बना एंड अब ये कहाँ से ये रिवर्सल लेता है ये देखने की चीज़ होगी, बट मुझे लगता है कि ये ट्वेंटी ई एम ए से बाउंस कर सकता है। एंड ये लेवल भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा शॉर्ट टर्म के लिए हमें टू वन ज़ीरो ज़ीरो का, ठीक है। तो यहाँ से फिर स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। एंड uh, दोस्तों यहाँ पे ये एनालिसिस कंप्लीट होता है। तो कैसा लगा आपको एनालिसिस प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। एंड और भी वीडियोस आते रहेंगे। एंड uh, दोस्तों बी पॉजिटिव एंड uh, अपने स्टॉप लॉसेस को ज़रूर फॉलो करिए, क्योंकि अभी भी मार्केट में देखिए अपने आप को न्यूट्रल बनाना चाहिए आपको। ऐसा नहीं कि आज थोड़ा सा पॉजिटिव दिखा तो आप बहुत खुश हो गए, या डाउन हो गया तो आप एकदम से डर गए, ऐसा नहीं है। आप थोड़ा सा रिलैक्स वो मोड पे काम करिए एंड रिलैक्स मोड पे तभी काम कर पाओगे जब आपकी एंट्री सही जगह होगी, जब आप वहाँ पे एक एक अपने प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करोगे एंड और किसी भी एक पर्टिकुलर स्टॉक पे बहुत ज़्यादा पैसे नहीं लगाओगे। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो सब लोग जानते हैं बट कर बहुत कम लोग पाते हैं एंड दैट इज़ वाई कि हमें देखने को मिलता है कि इतने ट्रेडर्स अभी भी अनप्रॉफिटेबल हैं या कुछ ही ट्रेडर प्रॉफिट कर रहे हैं। तो उस डिफरेंस है एंड उस डिफरेंस को समझिए। यहाँ पे आप एक दिन वाले माइंडसेट से आए हो या कि एक महीने में पैसे डबल हो जाए या ये हो जाए, तो फिर भी मैं कहूँगा आप एक बार सोचो कि क्या ये प्रोफेशन ऐसा है। एंड um, आप यहाँ पे देखो जिनके पास पेशेंस है तो वही वहाँ पे एक अच्छा मनी क्रिएट करते हैं, ठीक है। एंड पेशेंस के साथ साथ आपकी नॉलेज भी होनी चाहिए कि क्या ही चल रहा है मार्केट में या ग्लोबल सिनारियोज क्या चल रहे हैं, ताकि आप सही डिसीजंस को ले सको। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.